हेलो दोस्तों तो इस बार का एम्स जुलाई वाला सेशन के लिए एम्स ने एक नोटिस निकाला हुआ है कि इसके फार्म के अप्लिकेशन के बारे में इसमें से जो बेसिक रेश्टेशन के लिए था तो वो तो 27-1220 और ये 10-10-20 तब को क्लोज हो जाएगा लेकिन ज्यादा इंपर्टेंट यह है कि इडिट बेसिक डेट अफ इडिट अप्शन ओनली फार्दी कॉलम आप बेसिक रेश्टेशन यह शुरू होगा आपका 12 फर्वरी को और यह इंड होगा 14 फर्वरी को पांच पर जाग और फाइनल रेश्टेशन डेट अफ इडिट अप्शन ओनली फार्दी कॉलम आप फाइनल रेश्टेशन तो फाइनल रेश्टेशन का जो डेट है 26 मार्च 2020 और क्लोजिंग डेट है 28 तीन मार्च 2020 ठीक है और इसमें क्या ध्यान देने वाली बात है यह है कि एक्जामनेशन का डेट पता है तीन में 2020 को होगा एक खास बात ही है इसमें कि आल एप्लिकेंट हूँ है अप्लाइड अर्लियर और फूस बेसिक रेश्टेशन अप्लिकेंट फ़ाइड और युष बेसिक रेश्टेशन है आप्लिकेंट फॉस बेसिक रेश्टेशन है थे विल फॉस बेसिक रेश्टेशन नहीं करना है फिर कुछ मार्क किया है कि candidate requiring correction in basic registration और final registration the edit panel will be available as per schedule only for limited period ठीक, it may kindly be noted that the editing shall be done only by the candidate and candidate will be responsible for all correction no correction allowed after closing date of editing ठीक है, तो applicant may not that further correspond will not be entertained in this regard और इसने जो limited duration की बात कि जो limited period की बात किया है वो है आपका 14-2-2020 by 5 p.m. तक आप correction कर सकते हैं उसके बाद से आप correction नहीं कर पाएंगे जैसे इसमें ता उपर ये date of edit option only for the column of basic registration ठीक है और ये edit option only for the column of final registration ठीक है तो ये दो date दिया हुआ है हमारा यहां तक आके आपको correct कर लेना है ठीक है तो ये हमारा EMS का कुछ notification था और इस वाले page का link मैं डाल दे रहा हूं अपने facebook page भी वहां से आप लोग ले सकते हैं और EMS के जो official site है वहां से भी इस page को download कर सकते हैं ok thank you guys